उ निसनवा नहीं खे अब सब समय बदल गईल बा आ, और अब नया समीकरण बनी।
अब उ निसनवा नइखे, समय बदल गइल बा, अब सिवान में नया समीकरण बन रहल बा। जी हाँ, ये लाइनें निर्दलीय कैंडिडेट के रूप में चुनावी मैदान में उतरने वाली Hena Shahab की तरफ से कही गई हैं। दरअसल Hena Shahab इस बार के लोकसभा चुनाव में सिवान से निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर चुनावी मैदान में है। ऐसे वो लोगों के बीच जा रही हैं और लोगों से जनसंवाद कर रही हैं, लोगों की समस्याएं सुन रही हैं। इस बीच बता दें कि बीते कई दिनों से Hena Shahab की तस्वीरें सोशल मीडिया पर सुर्खियां बटोर रही हैं। बीते दिन हमने देखा था कि किस तरीके से Hena Shahab कुंवारी कन्याओं के पांव में महावर लगाती नजर आई। इसके बाद माता की चुन्नी लोगों द्वारा उन्हें ओढ़ाई गई और अब एक ताजा तस्वीर Hena Shahab ने अपने सोशल मीडिया Facebook प्लेटफॉर्म पर अपलोड की है, जिस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि Hena Shahab माता की चुन्नी ओढ़े लोगों के बीच घूमती नजर आ रही। वहीं अब दूसरी तस्वीर हम आपको दिखाते हैं। ये तस्वीर देखकर आप जरूर अंदाजा लगा सकते हैं कि इस बार Hena Shahab को कितना समर्थन लोगों से मिल रहा है। दरअसल Hena Shahab दरअसल Hena Shahab इस बार निर्दलीय कैंडिडेट के रूप में चुनावी मैदान में उतरी हैं। Hena Shahab सिवान लोकसभा सीट पर मुकाबले को न सिर्फ रोचक बना रही हैं, बल्कि महागठबंधन के लिए मुश्किलें भी खड़ी कर दी हैं उन्होंने। इस बीच बता दें कि सोशल मीडिया पर उन्होंने कई तस्वीरें साझा की हैं और एक ताजा तस्वीर Hena Shahab की सामने आई है, जहां आप देख सकते हैं कि भगवा रंग में रंगे हुए उनके आसपास के लोग नजर आ रहे हैं। जी हाँ, Hena Shahab की ये तस्वीर काफी कुछ बयां कर रही है। वहीं Hena Shahab माता रानी की चुन्नी ओढ़े भी नजर आ रही हैं, लोगों के बीच जनसंवाद कर रही हैं और पूरे के पूरे भोजपुरिया अंदाज में लोगों से बातचीत करते नजर आए। बता दें कि Hena Shahab चुनाव प्रचार के दौरान माता रानी की चुनरी ओढ़ी नजर आई तो माहौल ही बदला सा नजर आया। बिना किसी पार्टी सिंबल के ही चुनावी मैदान में उतर आई हैं Hena Shahab और जोर शोर से चुनाव प्रचार प्रसार कर रही हैं। साथ ही भोजपुरी अंदाज में उन्होंने यहां तक कह दिया है कि अब नए समीकरण की तैयारी है। चुनाव प्रचार के दौरान Hena Shahab जब पचरुखी थाना इलाके के गांव में पहुंची तो इलाके के लोगों ने उनका जोरदार स्वागत किया। आप तस्वीरें देख सकते हैं कि किस प्रकार से Hena Shahab को जन समर्थन मिल रहा है। बता दें कि इस बार Hena Shahab निर्दलीय कैंडिडेट के तौर पर सिवान से चुनावी मैदान में हैं और भले ही उनके पति जो है Sahabuddin वो rjd के सांसद रहे, लेकिन इस बार Hena Shahab उनके पति के निधन के बाद लगातार rjd ने कोशिश की उनको मनाने की, लेकिन Hena Shahab नहीं मानी और ऐसे में Hena Shahab निर्दलीय ही चुनावी मैदान में उतर गई हैं। इस दौरान जब Hena Shahab लोगों से संवाद कर रही थी तो सबसे खास बात ये दिखाई दी कि Hena Shahab को लोगों द्वारा माता की चुनरी ओढ़ाई गई और वही चुनरी ओढ़े Hena Shahab जन समर्थन कर रही हैं। और भोजपुरिया अंदाज में Hena Shahab ने कहा है कि अबू निसनवा नइखे, समय बदल गई बा, अब सिवान में नई समीकरण बन रहल बा। तो साफ तौर पर देखा जा सकता है कि Hena Shahab अब राजनीति में पूरी तरह से एक्टिव हो गई हैं और निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर महागठबंधन की मुश्किलें बढ़ाती हुई नजर आएंगी। दरअसल rjd की लाख कोशिशों के बावजूद भी Hena Shahab इस बार सिवान के चुनावी रण में निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में उतर चुकी हैं। Hena Shahab ने इस फैसले के बाद सिवान में जिस तरह से लोगों का समर्थन मांग रही हैं, उसे महागठबंधन के साथ साथ एनडीए के प्रत्याशियों की भी नींद उड़ी हुई है। लगातार Hena Shahab लोगों के बीच जाकर जनसंवाद करती नजर आ रही हैं। Hena Shahab का नया समीकरण वाला बयान भी अब सुर्खियों में आ गया है। जिस MY समीकरण की ताकत पर लालू प्रसाद यादव ने कई सालों तक बिहार और भारत की राजनीति में अपना सिक्का जमाया, उस समीकरण के किरदारों में मोहम्मद Sahabuddin सबसे अहम किरदार थे और जब से उनका निधन हुआ तब से कहीं ना कहीं Hena Shahab का एक बयान सामने आया था। ऐसा कहा जा रहा था कि rjd ने उन्हें दरकिनार किया और ऐसे में Hena Shahab अब निर्दलीय तौर पर प्रत्याशी हैं और वो सिवान से चुनावी मैदान में है। लेकिन बता दें कि सिवान और उसके आसपास सहित पूरे बिहार में Sahabuddin के नाम पर एकजुट मुसलमानों ने बिहार में rjd का सियासी वर्चस्व कायम करने में बड़ी भूमिका निभाई थी, लेकिन Sahabuddin के निधन के बाद हवा ही बदल चुकी है। वहीं कई तस्वीरें भी बता दें कि लोकसभा चुनाव के छठे चरण यानी 26 मई को होने वाले हैं और 26 मई को मतदान होगा, जिसके लिए लगातार Hena Shahab लोगों के बीच जा रही हैं, लोगों से जनसंवाद कर रही हैं और ऐसे में काफी कुछ बदला बदला नजर आ रहा है। Hena Shahab की पहली तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जिसमें उनको लोगों द्वारा माता रानी की चुन्नी ओढ़ाई गई। इसके बाद बच्चियों के पैर में महावर लगाती Hena Shahab नजर आए। वहीं अब जो तस्वीरें सामने आई है उसमें Hena Shahab के आसपास भगवा रंग में रंगे उनके कई कार्यकर्ता नजर आ रहे हैं और इस बीच भोजपुरिया अंदाज में Hena Shahab लोगों से जनसंवाद भी करती दिखाई दी, जिसके कुछ लाइनें हमने आपको बताई। अब ये देखना दिलचस्प होने वाला है कि 26 मई को जब मतदान होगा, ऐसे में एनडीए के प्रत्याशी और rjd की तरफ से प्रत्याशी की कितनी ज्यादा मुश्किलें Hena Shahab बढ़ाती हुई नजर आएंगी और 4 मई को जब परिणाम आएंगे तो क्या सच में Hena Shahab के पति जो सिवान से सांसद रहे थे, फिर से एक बार Hena Shahab वहां से सांसद बनती हैं। darsh news पर फिलहाल के लिए इतना ही। देश, दुनिया और बिहार झारखंड की तमाम खबरों को देखते रहने के लिए बने रहें darsh news के साथ। धन्यवाद।